वेल्कम टू सरबन सिंग संगरिया आज आपको दिखाते हैं पंद्रा कल्टिवेटर मैनुल फॉल्डिंग जो की फुल हैवी में बने हुए हैं देखिए इसका फ्रेम है जो 70x70 mm पाइप का बना हुआ है चौरस बीम का और इसके सेंटर में पाइप लगा हुआ है शो के लिए यह अप्शनल है आप लगाना चाहें लगा भी सकते हैं हटाना चाहें हटा भी सकते हैं और इसके जो गोडी लगी हुई है वो प्लेट की लेजर से कटी हुई है और यह इनका नंबर है यह गोल टाइन में बनता है बिना स्प्रेंग के इसमें एक आगे सेफटी पोल्ट दिया होता है जो की तीरा नंबर का होता है जब भी इसने अड़ जाना है तने में अड़ेगा तो यह नट तूट जाएगा हल उपर को गुम जाए है फ़ल टूट जाए तो बदल के नहां मिल जाएगा यह फुल हैवी में बना हुआ है नियू मोडल इसका जो फोल्डिंग है इसमें दो-दो फोल्डिंग है अगर आप एक-एक फोल्डिंग करवाना चाहिए दो-दो तीन-तीन फोल्डिंग तो भी हो जाएगा यह होता है इसमें फोल्डिंग हैवी प्लेट लगी हुई है उसमें ज्यसीवी की पिन दी हुई है यह घस्ती नहीं है इसमें प्लेट नहीं पड़ती है अगर अगर इसे फोल्डिंग करते हैं तो यह ऐसा दिकएगा फोल्डिंग करने के बाद नीचे 11 बच जाएंगे अगर आप नीचे 13 रखना चाते हैं तो एक-एक फोल्डिंग भी करवा सकते हैं यह इसमें 11 कल्टिवेटर नीचे बच गए दो-दो टाइन फोल्डिंग है इसको सीधा करने के बाद यहाँ पे यह पिन डाल दीजिए और यह लोक हो जाता है और उसके बाद आप चला सकते हैं रस्ते के लिए आप फोल्डिंग करके ले जा सकते हैं रस्ते में ले जाना है तो फोल्डिंग करके आप ले जा सकते हैं इससे रस्ते में कोई दिक्कत नहीं आती है इसका वजन साड़े चार कॉंटल है और ये 13 कल्टीवेटर से लेकर और 21, 23, 25, 27 कल्टीवेटर तक बन जाते हैं इनकी रेंज स्टार्ट होती है 33,000 रुपे से स्टार्ट होकर एक लाज रुपे तक रेंज चली जाती है इनकी बड वो बड़े कल्टीवेटर में होता है ज्यादा जानकारी के लिए आप इनके चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद